अस्सलाम वालेकूम, असको अस्टम स्रीनिर इंग्रेज बोयर्स चाप्टर वान, ब्यूटी इन पोईट्री, एर एक्स्प्रियांस 1.3.8 नी आम्रालोसना करवो, तो देखी एक्स्प्रियांस 1.3.8 ए आमादर के की करते होबे। पेखाने बला होएशे, read the poem again and in pairs groups identify the similis used in the poem, तो कोबिताटी आबार परो है, बंग जोरा बाद दले भाग है, कोबिताएजे similis गोलो बैभर होएशे, शेठा, चिन्नी तो करो, अर्चात उपरे आम्राइक्टे कोबिता परे सिलाम, श्याई कोबिताटी आबार पर्चे बल कराँ हैसे बा उपमा, शेई उपमागुलो चिन्नीतो करते हवे, finally share your answer with the class, एर पर शेई उपमागुलो चिन्नीतो करार पर आमादे जो उत्तर्टा हवे, शेठा क्लासे सबर साथे भाग करते हवे, also mentioned the patterns you have used to compare the two things person and why the similis are used here, एसर आओ, दोटी जेनिश बा बेक्ती तुल परोनार जन्नो, तुमी जेई patterns ब्याभर करेशो, एबं क्याना ब्याभर करस्तो करेशो ता जानाओ, तो उपुरेर कोबिदाटी आमरा भालव हबे पोरिनी एसे अल्रेडी, तो कोबिदाटी आमरार पर्बोना, एकोने इजे ग्रीड टी दावर हएसे, शेई ग्रीडेज आंसार हबे, शेटा नी आमरा अलोचना करबू, ते खाने कोएक्टी ओप्षोन आमरा देरकी दिये से, और ते ये ओप्षोन गुले आमरा देरके खाली घरे कलमेर, खाली घरे पुरोन करते हबे, तो प्रथमी रहे से character described, character described और जार रशाथे आमरा तुलो ना करबो, और जाके तुलो ना करा हए से, शेटा के आमरा देरके लिखते हबे, शेटा बोस्तु हते परे, बा कोनो बेक्ती हते परे, एरपर compare to with, और तो कोबी ताए, कार्श हते compare करा हए से, शेटा लिखते हबे, कोनो बेक्ती बा बोस्तु के जोदी कारोश हते compare करा हए थाके, शेटा एई घरे लिखते होबे एरप सिमिली और्थात कौन सिमिली दिये compare करा है से बाद तुलोना करा है से शेटा लिखते होबे इए और sentence तार पर आमाद रेक्टी sentence निजेदर मत करे तोरी करते होबे एरपर pattern you have used एरपर आमाद ये sentence ते जे pattern बजे गठन टा व्यभार करे सी शेटा एक खाने लिखते होबे एरपर reason to use the similis शेए similis गुलो कोबिता ये व्यभार करार कारों टाओ लिखते होबे तो कोबिता ये जखन आम्रव परी शेलाम तोकोबिता आम्रव देखिछी सी जे बिविनो शेमिली बयाबखर होई सी बोग तार आगयर कलाश है आम्रव शेमिली संपर के एक्टी कलाश करी सीलाम जेए simili के सिमिली काके वले बाए simili की भबे निन्नाग करते होई आख आखोन आम्रा एई कोलाम्टी पुलाण करवो तो एखाने उत्तुर गोला तोरी करे रेखे सी पुथमें लिखते हवे कारेक्टर डेस्क्राइब आम्रा कोबी तार प्रोथम लाइन्टी ते देखे सिला आम शेखाने बला होई सिला I wondered lonely as a cloud आमी मेघहर मतो आकाकी घुरे बराई तो कोबी नीजे के मेघहर साथे तुलोना करे से मेघ जेवन आकाकी घुरे बराई ठीक कोबी ओ शेभाबै आकाकी घुरे बराई तो एखाने जाके तुलोना करा होई से शेहत्चे दपाय ठेमसल पर्थात कोभी नी जाई, कोभी नी जाई मेघेर साथे तुलो नी तो तुलो नियो होए से, तो कोभी मेघेर साथे तुलो ने होए से ले ये जो नाम्रा compare to e, तो जार साथे तुलो ना करा होए से लो, शेटा होचे cloud, कोभी मेघेर साथे तुलो ना करा होए से लो यह similarity बाभुईत हो है शेटा होच्छे as as a cloud कोभी मेघहर मतो याका की घुरे बेरिये शेलो तो यह similarity दिये कोभी मेघहर मतो घुरे बेरिये शेलो शेटा बोजिये से तो यही सेंटेंस टेखने अमरी लिखता हम एरपन आमरी एक्टी sentence लिखबो your sentences the poet rumped lonely as a cloud कोभी एका की घुरे मेघहर मतो याका की घुरे बराए तो यही सेंटेंस टे आमरी निजे दे निजेर मतो करे तोरी करे शेटा आमादर के निजे दे तोरी करते बेर रॉंप मने होच्छे घुरे बरानो तो प्रोथमे आमरी लिकलाम जार शाते तुलोना करा होई से अर्था देखाने कोभी निजे के तुलोना करे से निजे एक्टा मेघहर मतो याका की घुरे बराए तो आज उप मा दिए एक्टाने कोभी तुलोना करा होई से तो एई सेंटेंस टी जे गाठन ती फेलो करे से शेटा हाच्छे सब्जेक प्लास भाब्लास अडब्ब्ब्वल्ण लॉनली अडभर्भ एबं एज उप मा एबं नाउन क्लाउड शे नाउन एई उप माडी गठन्टी व्याभः करेशे तेर परे आमादेरके लिखते हवे Reason for using the simili और था जैस similarity आमरा याथ कोन व्याभः करलान as a similarity कोभी ताय व्याभः होवर कारणटा की तू सोधा पाइट्स लोनलिनेस कोभी लोनलिनेस बा याका की तोटा प्रकास करा जनकिन दे a as बावबवई तोएसे मेग जावन आका की घुरे बराई छेक आकाशै निस दिये ट कोभी आका की घुरे बराई तो ए as सब्ड़रा दरा आकिन तो आमरा कोभी जे आका की तोबा कोभी आका की घुरे बराई उद्धेशल भिहीन भावे घुरे बराशें पुरो कोवीतारु जूरे एई डेफोडिल्स ५ुलेयर भाहल्दे रंगेर एक धल्यियर ब भूल्डदे रंगेर एई फुलके उधजल ताराँ सेथे तुलोना करेसे जेट आम्रा कोबितार्टी पोरे देखी सी, ताई जारा एकनो कोबितार क्लाश्टी करनी तरा उबश्च्छी करनी बे, कारण कोबितार्टी भाला फापे ना परले, एटा परा खुब कोठीन होये जबे, तो एखाने गो किन्तु एज सिमिलीटी व्याभार होये से, कोबी ड सिमिलीटी व्याभार कोरे सिलें, तेखाने एक्टा सिंटेंस लिखते होबे, the daffodils, the daffodils are shining continuously as stars, daffodils गुलो अभी रातो जलजल कोर सिलो तारार मतो, एक्टार आम्रा as उपमाटे निये एक्टा सेंटेंस तोरी कोरला, तेटार जे स्टाक, सार बाइटाक जे गठान टा फोलो करेशे बाप पैटरंटा, शेठा होचे subject, फ्लास भार्ब, daffodils होचे subject, एबँग shining होचे भार्ब, एरपर as उपमाठी ब्याभवहित होचे, एडबर्ब, एडबर्ब होचे continuously, एबँग as उपमाठी ब्याभवहित होचे, एबँग तार परे noun एटा ब्याभवहित हो धाफोडिल्फूल एज जा उज्जल उता शेठा प्रकास कर आत जन्लो, कभी एई स्टार रे साते किन्तु तूलो ना करेशे लेन, एई आज उपमाठी दिए, कभी एए बँग नाफोचे ये ब्याभवहित होचे ब्याभवहित होचे परेने, कभी तार ब्याभवहित